हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि आप काफ़ी टाइम से ट्राई कर रहे हैं कंसीव करने के लिए और नहीं हो रहा, तो ऐसे में आपको कौन सी टिप्स फॉलो करना है जिससे कि आप जल्दी से कंसीव कर पाए, इसी के बारे में आज हम डिटेल में जानने वाले हैं। मैं हूं Dr.Babita Rathore. अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि दूसरे लोगों की भी हेल्प हो सके। जब भी आप कंसीव करने के लिए ट्राई करते हैं तो कम से कम वन ईयर तो नेचुरली ट्राई करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने दो महीने तीन महीने ट्राई किया और आप हार गए, क्योंकि जब हम नहीं चाहते कि हमें प्रेगनेंसी रुके तब ऐसी कंडीशन में बहुत बार मैंने देखा है कि बहुत जल्दी जल्दी कंसीव हो जाता है। पर जब पेशेंट तैयार होते हैं प्रेगनेंसी रोकने के लिए, वो चाहते हैं कि दो साल चार साल बाद हम बच्चा रखें, ऐसी कंडीशन में जब वो चाहते हैं ट्राई करते हैं कंसीव नहीं होता, तो ऐसे में लोग बहुत निराश हो जाते हैं। दो महीने तीन महीने ट्राई करते हैं फिर वो डॉक्टर के पास चले जाते हैं। अगर हम नेचुरली कंसीव करने की बात भी करें तो वन ईयर कम से कम एक से डेढ़ साल लग जाता है कई लोगों को कंसीव करने में। अब आपको सबसे पहले किन चीज़ों का ध्यान रखना है कि एक तो आपके हस्बैंड का सीमन एनालाइज नॉर्मल होना चाहिए, स्पर्म की क्वालिटी, क्वांटिटी, मार्फोलॉजी सब कुछ अच्छा होना चाहिए, नॉर्मल होना चाहिए। इसके बाद में महिला का पीरियड नियमित होना चाहिए, यानी कि रेगुलर होना चाहिए। इन रेगुलर पीरियड साइकिल में प्रेग्नेंट होना काफ़ी मुश्किल होता है। हाँ, ना के बराबर तो नहीं होता है, टेन परसेंट चांस होता है, पर अगर आपके पीरियड्स रेगुलर है तो आप बहुत जल्दी कंसीव कर पाएंगे। तो आपको एक तो ये पता होना चाहिए कि आपके पीरियड कितने दिनों में आ रहे हैं, ट्वेंटी एट डेज में आ रहे हैं कि थर्टी डेज में आ रहे हैं कि थर्टी फाइव डेज में आ रहे हैं। अगर आपकी पीरियड साइकिल अट्ठाईस से पैंतीस दिन की है तो ये नॉर्मल पीरियड साइकिल है। आपको हर महीने कैलेंडर पे या जो भी आप जैसे भी याद रख सके ऐसे इस डेट को नोट करना है। अब इसमें आपको ओवुलेशन डेज काउंट करके अपना ओवुलेशन निकालना है। जैसे कि अगर आपके पीरियड्स अट्ठाईस दिन में आ रहे, तीस दिन में आ रहे, तो हमारा जो ओवुलेशन होगा अट्ठा चौदहवा दिन, पंद्रहवा दिन या सोलहवा दिन, ऐसे दिनों में ओवुलेशन आता है। अगर आप किसी भी डॉक्टर से कंसल्ट करेंगे तो डॉक्टर आपको ओवुलेशन के डेज काउंट करके देंगे और आपको बोलेंगे कि अल्टरनेट डेज पे आपको रिलेशन बनाना है। अल्टरनेट डेज मीन्स होता है कि एक दिन छोड़ के एक दिन रिलेशन बनाना है। लोगों के मन में बहुत सारे सवाल होते हैं कि हमको रिलेशन कब से बनाना है और रिलेशन के बाद में क्या हमको कितनी देर लेटे रहना है, क्या हमको पिलो लगाना है, या फिर हम कौन सी पोजीशन में रिलेशन बनाएं ताकि हम इसी मंथ कंसीव कर पाए। देखो, ये एक नेचुरल चीज़ है, कोई खाना तो है नहीं कि हम लोग खा लेंगे इसको, है ना। तो आपको ट्राई करना चाहिए, पर स्ट्रेस नहीं रखना है। बहुत सारे लोग मानसिक तनाव हो जाता है कि हमें कंसीव क्यों नहीं हो रहा, कंसीव क्यों नहीं हो रहा। ये आधी प्रॉब्लम तो आपकी यही टेंशन बढ़ा देती है कि आप इतना ज़्यादा टेंशन में हो कि कंसीव होगा कहाँ से आपको। तो ये टेंशन आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है। सबसे पहला काम करना है आपको कि आपकी पीरियड साइकिल रेगुलर होनी चाहिए। रेगुलर नहीं है तो पहले ट्रीटमेंट लो, उसको रेगुलर करो। उसके बाद में आपका जो ओवुलेशन टाइमिंग है उसको आप डिटेक्ट करो। ओवुलेशन को जब भी आपका ओवुलेशन होने वाला है उससे चार से पाँच दिन पहले से आप रिलेशन बनाना स्टार्ट करें। बहुत सारे लोगों का सवाल ये भी होता है कि क्या रिलेशन हमको कितनी बार बनाना चाहिए, तो आप एक दिन छोड़ के एक दिन रिलेशन बनाइए। बहुत सारे लोगों का एक सवाल और होता है कि रिलेशन कितने टाइम तक बनाना चाहिए, यानी कि रिलेशन में जो टाइम होता है वो कितना लगना चाहिए, प्रॉपर टाइम कितना होना चाहिए। तो ऐसा कोई रोल नहीं है कि पाँच मिनट होना चाहिए कि दस मिनट के पच्चीस मिनट। हर एक आदमी की कैपेसिटी अलग-अलग होती है, तो कोई दो मिनट में भी डिस्चार्ज हो जाता है, किसी का पाँच मिनट में भी, किसी का दस मिनट में भी। ये हर एक पेशेंट की कैपेसिटी पे डिपेंड करता है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि दस मिनट लगना ही ज़रूरी है कि दो मिनट में भी डिस्चार्ज हो जाए तब भी आप प्रेग्नेंट हो सकते हैं। अब तीसरा सवाल आता है हमारा कि क्या हम आ, रिलेशन के बाद, रिलेशन कंप्लीट होने के बाद में कितनी देर तक लेटे रहे। तो मेरे जो पेशेंट है उनको मैं एडवाइस करती हूँ कि सिर्फ 10 मिनट से 15 मिनट सफिशिएंट है, 10 मिनट भी बहुत है। अगर आपको लेटना है तो आप 15 मिनट लेटो, उसके बाद में वॉशरूम जाके आप वॉश करके आ सकते हो। ऐसा नहीं है कि पूरी रात भर हम ऐसे पड़े रहे, ऐसे में क्या है इन्फेक्शन होने का चांस भी रहता है। चौथा सवाल आता है कि हमको रिलेशन कौन सी पोजीशन में बनाना है। तो ये कोई मैटर नहीं करता है कि आप कौन सी पोजीशन में रिलेशन बनाएं तो प्रेगनेंसी जल्दी होगी, ऐसा कुछ नहीं होता है। जिस पोजीशन में आप दोनों लोग कंफर्टेबल है वही पोजीशन आपको अपनाना है। आ, पर आपका जो पेनिट्रेशन है वो डीप में होना चाहिए, डिस्चार्ज भी डीप में होना चाहिए। ऐसा नहीं कि डिस्चार्ज बाहर हो गया है तो ऐसे में क्या है कि पूरा जो सीमन या लिक्विड होता है वो पूरा बाहर आ जाता है, तो इसको हम कई बार अंदर नहीं जा पाते। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि जो भी पोजीशन आपके लिए सूटेबल है, कंफर्टेबल है, उसमें आप रिलेशन बनाइए। रिलेशन के बाद में 10 मिनट तक आपको लेटे रहना है, उसके बाद में आप वॉशरूम के लिए जा सकते हो। बहुत सारे लोगों का सवाल ये भी होता है कि मैम क्या कमर के नीचे पिलो लगाना ज़रूरी है या लेग अप पोजीशन करना ज़रूरी है? तो ऐसा कुछ नहीं है, जिनको कंसीव होना है उनको कोई भी पोजीशन में करोगे हो जाएगा। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि पिलो लगाओ, लेग अप पोजीशन अपनाओ या 20-25 मिनट तक आप लेटे रहो, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप लोगों में कोई प्रॉब्लम नहीं है, नेचुरली कंसीव होना है तो वो हो जाएगा, ऐसे टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है।
अभी आप ये सब चीज़ें ट्राई कर रहे हैं फिर भी अगर कंसीव नहीं हो रहा तो फिर आपको अपने नियरेस्ट डॉक्टर से मिलना चाहिए। डॉक्टर पहले सबसे पहले ये डिटेक्ट करेंगे कि आपको ओवुलेशन हो भी रहा कि नहीं हो रहा। अगर ओवुलेशन हो रहा है तो कंसीव होना तो हंड्रेड परसेंट चांस है कंसीव होने का। पर कई केसेस में ओवुलेशन ही नहीं होता है, एग ही नहीं निकलता है। अगर आपको ओवुलेशन नहीं हो रहा तो ऐसे में डॉक्टर कुछ मेडिसिन प्रिस्क्राइब करेंगे आपको जो कंटिन्यू लेना है। साथ में डॉक्टर जब आपको टाइमिंग दे उस टाइम में में प्रॉपर रिलेशन भी बनाना है आपको और उसके बाद में बिल्कुल टेंशन फ्री रहना है। हो सकता है कई लोग वन मंथ में भी कंसीव कर लेते, किसी को दो महीने, चार महीने, एक साल, डेढ़ साल, दो साल भी लग जाता है, तो इतना ज़्यादा टेंशन में आने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे लोगों का सवाल ये भी होता है कि हम वन ईयर से ट्राई कर रहे हैं तो अभी क्या हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए? बिल्कुल डॉक्टर के पास जाना चाहिए और अपने पूरा बेसिक जो भी टेस्ट होते हैं वो सारे करवाना है और देखना है कि कहाँ क्या प्रॉब्लम आ रही है, उस चीज़ को आप सुधारो और जल्दी से कंसीव कर पाओ। आशा करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से मैं सारी चीज़ें आपको क्लियर कर पाई हूँ। धन्यवाद।